दोस्तों, अधिकांश लोग long से ज़रूर परिचित होंगे, अनेक मौक़ों पर long का सेवन भी करते होंगे। लोगों को यह तो पता होगा ही कि long के सेवन से फ़ायदे होते हैं या long का उपयोग करना लाभदायक होता है। लेकिन सच यह है कि बहुत सारे लोगों को long के प्रयोग से होने वाले अनेक लाभों के बारे में जानकारी ही नहीं होती। इस कारण लोग long को केवल कुछ ही चीज़ों में प्रयोग करते हैं। आयुर्वेदिक ग्रंथों में long का इस्तेमाल से जुड़े कई उपाय बताए गए हैं। long के सेवन से भूख बढ़ती है, उल्टी रुकती है, पेट की गैस, ज़्यादा प्यास लगने की समस्या और कफ पित्त दोष ठीक हो जाते हैं। इसके साथ ही आप रक्त विकार, सांसों की बीमारी, हिचकी और टीबी रोग से भी long का उपचार कर लाभ पा सकते हैं। विशेषज्ञों के अनुसार पुरुषों के लिए long लाभदायक मानी गई है। तो आइए long के फ़ायदों के बारे में विस्तार से जानते हैं। दोस्तों, long के औषधीय प्रयोग और प्रयोग की मात्रा और विधि, इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं सिर दर्द। आप long के फ़ायदे सिर दर्द की परेशानी में ले सकते हैं। अगर कोई रोगी आधा सीसी या फिर आधे सिर दर्द की समस्या से परेशान है या पूरे सिर दर्द की समस्या से परेशान है तो long का प्रयोग लाभ दिलाता है। इसके लिए छः ग्राम long को पानी में पीसकर आपने सुखा लेना है और इसे थोड़ा गर्म करना है। इसका कान के आसपास गाढ़ा लेप करने से सिर दर्द या आधा सीसी की समस्या से लाभ मिलता है। अगर आपको आंखों की कोई बीमारी है तो long को तांबे के बर्तन में पीस लें। इसे शहद में मिलाकर आंखों में लगाने से आंखों के रोग ठीक हो जाते हैं। दांतों की बीमारी में भी long काफ़ी फ़ायदेमंद है। long के तेल को रुई के फाहे में लगाकर दांतों में लगाएं, इससे दांतों के दर्द में आराम मिलेगा। इससे दांत में लगे कीड़े भी खत्म हो जाते हैं। अगर किसी को बलगम बहुत ज़्यादा बन रही है तो long के दो ग्राम कुटे हुए चूर्ण को 125 मिलीलीटर पानी में उबाल लें और जब यह एक चौथाई रह जाए तो इसे छान कर थोड़ा गर्म करके पी लें। यह आपको कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। long को मुंह में रखने से मुंह और सांस की दुर्गंध मिट जाती है। दमा रोग में भी long के बहुत फ़ायदे मिलते हैं। long और आंकड़े के फूल और काला नमक, इनको बराबर मात्रा में आपने लेना है। इन्हें पीसकर चने के आकार की गोली बना लें। इसे मुंह में रखकर चूसने से दमा और श्वास नलिका के विकार ठीक हो जाते हैं। अगर किसी को कुक्कुर खांसी आ रही है तो तीन चार नग long को आग पर भून कर पीस लें। इसे शहद में मिलाकर चाटने से कुक्कर खांसी में लाभ होगा। हैजा होने पर बहुत ज़्यादा प्यास लगने की समस्या हो जाती है। इस समस्या में long खाने से बहुत फ़ायदा मिलता है। एक या डेढ़ ग्राम long को करीब डेढ़ लीटर जल में डालकर उबाल लें और दो तीन उबाल आने पर नीचे उतारकर ढक दें। इसमें से 20 या 25 मिलीलीटर जल को बार बार पिलाने से हैजा के कारण लगने वाली जो ज़्यादा प्यास होती है वह समस्या ठीक हो जाती है।
और अगर किसी को अपच की समस्या है तो एक ग्राम लौंग और तीन ग्राम हरड़, इनको मिलाकर काढ़ा बनाना है और इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर पिलाने से अपच की समस्या ठीक हो जाएगी। और अगर जी में चला रहा है तो आप long ke fayde लें। long को पानी के साथ पीस कर थोड़ा गर्म कर लें और इसे थोड़ा थोड़ा पिलाने से जी में चलाना और ज़्यादा प्यास लगने की समस्या ठीक हो जाती है। अगर कोई बुखार से पीड़ित है और आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे तो long और छोटी पिपली को बराबर मात्रा में लेकर पीस लें। इस चूर्ण को डेढ़ ग्राम की मात्रा में लेकर और उसमें शहद मिलाकर सुबह और शाम चाटने से बुखार और बुखार के कारण होने वाली शारीरिक कमजोरी ये ठीक हो जाती है। long और चिरायता को भी समान मात्रा में ले सकते हैं और इसे पानी में पीस कर पिलाने से भी लाभ, बुखार में लाभ मिलता है। और अगर किसी को पेट के गैस की समस्या है तो 10 ग्राम long, 10 ग्राम सौंठ, 10 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम सेंधा नमक और 40 ग्राम गुड़ को पीस लें और इसकी 325-325 मिलीग्राम की गोलियां बना लें। एक गोली को दिन में दो से तीन बार सेवन करने से पेट की गैस की समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को उल्टी होना आम बात है। खास बात यह है कि इस दौरान long खाने से उल्टी रोकने में बहुत फ़ायदा मिलेगा। इससे गर्भवती महिलाओं को आराम मिलता है। इसके लिए एक ग्राम long चूर्ण को और मिश्री की चाशनी और अनार के रस में मिलाकर चाट चटाएँ। इससे गर्भवती महिलाओं को होने वाली उल्टी है वह बंद हो जाती है। long का काढ़ा पिलाने से भी गर्भवती स्त्री की उल्टी बंद हो जाती है। ध्यान रखें कि उनको बुखार में यह काढ़ा नहीं देना है। अगर किसी का सेक्सुअल स्टेमिना कम है तो long और जायफल को घिसकर अपनी नाभि पर लेप करने से पुरुष की जो संभोग करने की क्षमता है वह बढ़ जाती है। long ke fayde आप गठिया जैसी बीमारी में भी ले सकते हैं। long के तेल से गठिया में लाभ होगा। इसे गठिया वाले स्थान पर लगाएं, इससे लाभ मिलता है। और long की त्वचा को उष्णोदक के साथ पीसकर लेप करने से वात दोष के कारण होने वाले दर्द में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे long के बेहतरीन फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा देना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।